तो हैलो, दोस्टो आज हम बात करने वाले हैं जी फाइप पर रिलीज हुई फिल्म Linux के बारे हैं फिल्म को ले कर बीटे काफी दिनों से चर्चा हो रही थी यामणी गौतम इस फिल्म में एक पत्रकार के भूमिकाय में नजर आ रही है यामनी गौतम ने इस किरदार के लिए काफी मेहनत किया जो फिल्म के हर सीन में साफ नजर आ रही है लेकिन यह फिल्म खत्म होते होते एक अधूरेपन का एसास दे जाती है यह एक सस्पेंट थ्रिलर फिल्म है अगर फिल्म की कहानी की बात करें तो लोस्ट मुवी में एक न पास को सुल जाने की कोशिस करती है ली नजर में तो यह एक समाने मामला लगता है लेकिन जैसे जैसे परते खुलती है हम देखते हैं कि कैसे एक लड़की की महत्वकांसा एक रिष्टे को तोड़ देती है और एक धूर्त मंतरी के लिए राजनीतिक उसर बन जाती है दो प खनाप पड़ती है तो उनकी रिष्टे में दरार आने लगती है क्योंकि वह राजनीतिक सत्त चाहती और वर्मन हर किसी को विश्वास दिलाता है कि इवकार करता नक्सली अंदोलन में सामिल हो गया है वास्तिविक्ता कहीं बीच में है लेकिन इसके लिए रास्ता किसी तर जाधा दूरा भी हो सकती है और आपको बता दे कि इस फिल्म में पंकच कपूर भी है जो फिल्म में रिड की हड़ी वाला काम कर रहे हैं पंकच कपूर और यामनी गौतम के बीच के द्रिश सने से भरे हुए जो कायानी को और ज्यादा मजबूत कर देता है तो आप लोग क अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल पर ना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दीजेगा और अगर फेस्बूक पेज पर देख रहा है तो फेस्बूक पेज को फॉलो कर लिजेगा लिए मिलते हैं अगले नेक्ट वीडियो में तक तक के लिए टाटा बाई बाई जय हिंद बंदे मात्रम